नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने channel study with HP SWAMI पर, जहां पर आपको हर दिन हाई कोर्ट, एसएससी इत्यादि विभागों हेतु समय पर DICTATION उपलब्ध करवाया जाता है। दोस्तों, आज का यह DICTATION 60 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होने से पहले इस DICTATION के कुछ महत्वपूर्ण OUTLINE जो आपको सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, मैं इन OUTLINE को डिक्टेट करूंगा और आप मेरे साथ इन OUTLINE को दोहराएंगे। आज का OUTLINE स्टार्ट होंगे 2 सेकंड बाद। स्टार्ट। न्यायाधीश, न्याय के ऊपर धीश बनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट, एस सी बनाकर के उनके नीचे अंडरलाइन की गई है। के लिए लाइन के साथ चलते हुए बड़ा द बनाया गया है। लगभग लग बनाकर के ग को भ से काटा गया है। नुकसान, न को सान से काटा गया है। गुरुवार, ग के नीचे व बनाया गया है। हालांकि है बनाकर के उसके अंदर डॉट लगाया गया है। व्यवहार, व को है र से काटा गया है। संसाधनों, स बनाकर के उसको ध न से काटा गया है। वर्तमान, व बनाकर के उसको मैं न से काटा गया है। दोस्तों, ये थे आज के कुछ महत्वपूर्ण OUTLINE। आज का DICTATION 60 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट होगा 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। सुप्रीम कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश एस ए बोबड़े ने गुरुवार को सरकार से पूछा है कि क्या कुछ खास प्रजाति और उम्र वाले पेड़ों को काटने से रोकने के लिए कुछ किया जा सकता है। उनके इस सवाल में पर्यावरण को बचाने की चिंता स्पष्ट है। हालांकि ऐसी चिंता सरकारों को भी होनी चाहिए जो कहीं नजर नहीं आती है। विकास के लिए पर्यावरणीय क्षति को जैसे जरूरी मान लिया गया है, वैसे ही उसके प्रति गैर जिम्मेदाराना व्यवहार भी लगभग स्वीकार्य हो गया है। इस बात का एहसास ही नहीं है कि जिन पेड़ों को काटकर या अन्य प्राकृतिक संसाधनों को नुकसान पहुंचाकर परियोजनाएं लाई जा रही हैं, उसका मोल अंततः भावी पीढ़ी को चुकाना होगा। पिछले कुछ दशकों से हम देख ही रहे हैं कि हमने जो लापरवाही बरती है उसकी कीमत वर्तमान पीढ़ी चुका रही है। हर साल प्रदूषण जनित बीमारियों से हजारों लोगों को समय से पहले दुनिया से विदा होना पड़ रहा है। अंतर्राष्ट्रीय संस्था ग्रीन पीस की हालिया रिपोर्ट के अनुसार पिछले साल दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाले पाँच शहरों में ही प्रदूषित हवा के कारण एक लाख साठ हजार लोगों की मौत हुई है। सिर्फ राजधानी दिल्ली में चौपन हजार से ज़्यादा मौतें हुई हैं, जबकि इस दौरान कोरोना से होने वाली मौतों की संख्या अस्सी हज, दस हजार आठ सौ चौरानवे है। प्रधान न्यायाधीश की चिंता में हम आशा की किरण देख सकते हैं। मामला पश्चिम बंगाल में रेलवे के पाँच ओवरब्रिजों के निर्माण के लिए करीब 300 पेड़ों की बलि लेने का है। सुप्रीम कोर्ट से नियुक्त विशेषज्ञ समिति ने आश्चर्यचकित करने वाली रिपोर्ट दी है कि इन पेड़ों के काटे जाने से हमें दो अरब तेईस करोड़ पचास लाख रुपए का नुकसान होगा। समिति ने यह गणना अगले सौ सालों में इन पेड़ों से मिलने वाले लाभ का आकलन करते हुए की है। समिति का मानना है कि एक पेड़ से सालाना हमें चौहत्तर हजार पाँच सौ रुपये के उत्पाद प्राप्त होते हैं। जस्टिस बोबड़े ने कुछ महत्वपूर्ण सुझाव भी सरकार को दिए हैं।
कि विकास परियोजनाओं के लिए पेड़ तभी काटे जाने चाहिए जब कोई और विकल्प न हो। मसलन यदि सड़क के लिए पेड़ काटना ज़रूरी लग रहा हो तो ऐसा तभी किया जाए जब रेल या जल परिवहन का विकल्प न हो। फिर भी ऐसा करना ही पड़े तो पेड़ों की कटाई से होने वाले नुकसान को परियोजना के खर्च में शामिल किया जाए। अभी पाँच ओवर ब्रिजों के लिए 500 करोड़ रुपए का बजट बनाया गया है। यदि पेड़ों के नुकसान की गणना की जाए तो यह रकम कई गुना ज़्यादा हो सकती है। प्रधान न्यायाधीश के सुझाव बहुमूल्य हैं। यदि ऐसी कोई व्यवस्था बनाई जा सके तो पर्यावरण के नुकसान के प्रति न सिर्फ सरकारों को बल्कि जनता को भी सजग बनाया जा सकेगा। समाप्त।